बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं मज़ेदार और आसान तरीन chicken croquette. ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट एंड जूसी और चीज़ी भी। बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर है, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। पूरी रेसिपी देखनी पड़ेगी, लेकिन देखने वालों से एक रिक्वेस्ट है, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और डेफिनेटली वीडियो आपको बहुत पसंद आने वाली है। स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ दो आलू उबाल लिए हैं और इनको मैं कद्दूकश करूँगी। प्लीज़ मैशर मत कीजिएगा, अच्छा रिजल्ट आने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। आप इसे कद्दूकश कर लीजिएगा, बड़ा ज़बरदस्त टेक्सचर आएगा। आलू बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होने चाहिए, इसलिए कि अगर होंगे तो हमारे कबाब सही से शेप नहीं लेंगे। इसमें हम बॉईल किया हुआ चिकन मैं शामिल कर रही हूँ टू फिफ्टी ग्राम। नमक और लहसुन डाल के चिकन को बॉईल करके श्रेड कर लिया है। एक टेबल स्पून अनियन पाउडर, एक टेबल स्पून लहसुन पाउडर शामिल कर देंगे। चॉप की हुई हरी मिर्च ले लेंगे, रेड कलर की हरी मिर्चें इनको मैंने चॉप करके इसे शामिल कर देंगे, बड़ा अच्छा कलर आता है। गाजर चॉप कर ली है, बहुत फाइन चॉप की है, इसे शामिल कर देंगे। साथ में मैं शामिल कर रही हूँ इसमें हरी प्याज और हरा धनिया। सब चीज़ें हमने फाइनली चॉप कर लेनी है। इसके बाद मैं शामिल कर रही हूँ यहाँ पे एक शिमला मिर्च ले ली, इसको चॉप कर लिया और इसे भी हम शामिल कर देंगे। इसके साथ मैं ले रही हूँ तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर के, एक टेबल स्पून काली मिर्च और टेस्ट के मुताबिक हम इसमें नमक शामिल कर देंगे। साथ में मैं डाल रही हूँ चिकन पाउडर भी, एक टेबल स्पून मैंने चिकन पाउडर का लिया है, लिहाजा नमक थोड़ा कम रखिएगा, टेस्ट के मुताबिक इसीलिए का है डालिएगा। तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से हल्के हाथ से हमने मिक्स करना है। इसके बाद हमने इसमें शामिल करना है एक अदद अंडा और इसके साथ मैं शामिल कर रही हूँ इसमें मोज़रेला चीज़, या आपको अपनी पसंद की कोई चेडर चीज़ पसंद है तो वो डाल लीजिएगा। तकरीबन डेढ़ कप मैंने डाली है। बहुत अच्छे मज़ेदार किस्म के चीज़ी कटलेट्स बनते हैं। अच्छे से तमाम मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसके बनाएंगे कटलेट्स कबाब शेप में। अच्छी तरीके से हाथ की मदद से करिएगा, बिल्कुल स्पैचुला से इतना मज़े का नहीं बनता है। इसके हम कबाब टिक्की शेप बना लेंगे, जैसा आपको पसंद हो शेप देना, आप इसको कोई और भी शेप दे सकते हैं, आप इस तरह बना लीजिए। तमाम कबाब बना के हम इस तरह रख लेंगे। बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और टेस्ट और खुशबू तो बहुत ही ज़बरदस्त होती है। इनके किनारे आपने ज़रूर राउंड कर लेने हैं ताकि कोने टूटे नहीं। अब इन्हें सबसे पहले हमने मैदे का मिक्सचर बनाया, यानी मैदे को एक कप मैदे को डेढ़ कप पानी में मिक्स करके एक मिक्सचर बना लिया है। इसमें डिप करेंगे। इसके बाद इसे ब्रेड क्रम्ब लगाएंगे। कॉर्नर को अच्छे से कवर करना लाजमी है। और लीजिए हमारे ये कटलेट्स तैयार हैं। आप इसे फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं इस तरह से, और जब आपको फ्राई करना हो आप इसे आराम से फ्राई कीजिए।
इसी तरीके से आप तमाम मिक्सचर के कटलेट्स बना के रख लेंगे। बहुत ही इजी तरीके से आप बना सकते हैं। देखिए कितनी आसानी के साथ ये बन जाते हैं और ज़रा भी मुश्किल नहीं होती। लंच बॉक्स में ज़रूर बच्चों को बना कर दें, उन्हें बहुत पसंद आएंगे। शैलो फ्राई करेंगे, लिहाजा ऑयल गर्म होना चाहिए जब हम अपने कटलेट्स इसमें डालें, और हम उनको धीमी आंच पे करेंगे ताकि चीज़ अंदर से मेल्ट भी हो जाए। ऊपर से ये कटलेट्स बहुत ही क्रिस्पी होंगे और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और जूसी। बच्चों को आजकल ये स्नैक्स रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। बाहर जाके ये जंक फूड इस्तेमाल करते हैं, इससे बेहतर है आप उन्हें घर में बना के खिलाइए, हेल्दी भी होगा और अपने हाथों से साफ़ सुथरे तरीके से जो बनाएंगे वो बात ही कुछ और है। इसको तमाम कटलेट्स को हम तल के निकाल लेंगे। इससे पहले भी मैंने एक पिज़्ज़ा कटलेट्स की रेसिपी शेयर की है, आप उसे ज़रूर जाके देखिएगा, बहुत ही यम्मी और टेस्टी है। ये बिल्कुल उससे डिफरेंट बनाए हैं, आप इसे भी ट्राई कीजिएगा। मेरी कोशिश यही होती है कि ख़ास तौर पे वो लोग जो पहली बार कुकिंग कर रहे हैं या नए नए कुकिंग करना शुरू किया है, उनके लिए बहुत ही आसानी हो जाए और वो झटपट बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक रेसिपीज़ बनाकर अपने घर वालों को सर्व करें। लीजिए कटलेट्स तैयार हो गए हैं, इनको प्रेजेंट करते हैं। ज़रा अच्छा सा लुक आना चाहिए ताकि खाने का भी बहुत मन करे। लेकिन हमारे घर में बच्चे कहते हैं ये सब फॉर्मेलिटी है, ये टेस्टी कटलेट्स तो इतने मज़ेदार हैं कि इनके लिए इस चीज़ की ज़रूरत भी नहीं है। Super super crispy crispy yummy juicy, आप एक बार खाएगा वो बार बार मांगेगा। कमेंट्स में ज़रूर मुझे बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।